Welcome to StudyIQ. My name is Amit Varidhi Kilor. एक थोड़ी सी सैड न्यूज आई है। हमारे Hyderabad के जू में आठ जो Asiatic lions हैं, they have been tested positive for coronavirus. अभी तक आपने जब भी न्यूज सुनी है, जनरली आप जब भी सुनते हैं तो coronavirus को हम पिछले एक साल से जो पैंडमिक है that is amongst the humans. पिछले साल भी कई केसेस आए थे जब animals में भी, अ, क्या नाम है, कैट्स में बेसिकली क्या नाम है, जब coronavirus उनको, अ, ट्रांसमिट हो गया था। सो अभी यहां पर इस न्यूज में हम देखते हैं कि जो आठ, अ, जो नेहरू जूलॉजिकल पार्क है Hyderabad का, उसके अंदर टोटल बारह शेर हैं, लायंस जो हैं एशियाटिक वाले लायन, बाघ नहीं, बाघ और शेर के अंदर फर्क समझ के रखिएगा। तो जो Asiatic lions हैं, eight Asiatic lions, they have tested positive for the coronavirus, making it the first such case where an animal in the state has contracted the disease, क्योंकि ये बड़ी रेयर चीज है, ठीक है। Zoo authorities has decided to carry out RT-PCR test on the lions after they began to show symptoms. तो पिछले दो हफ्ते से वो सिम्टम्स शो कर रहे थे, मतलब शेर खांसने लग रहे थे, ठीक है, उनके एपेटाइट भी बेसिकली छूट गया था, खाना भी नहीं खा रहे थे। So, uh, the zoo authorities thought कि let's get them tested. उन्होंने टेस्ट किया, जो ह्यूमन टेस्ट होता है उसी प्रकार से टेस्ट किया, नेजल स्वैब और, uh, क्या नाम है, थ्रोट के स्वैब के द्वारा, एंड it was found कि वो बेसिकली covid-19 से ग्रस्त है। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज जानने वाली है कि जैसा कि मैंने बताया था कि पहले तो सबसे पहले एक बात ध्यान रखिए कि जो हमारी जूलॉजिकल पार्क हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टेड रहता है यूपीएससी पूछने में। जैसे ही कोई कभी भी Current Affairs में आए, इमीडिएटली याद कर लेना कि कौन सी चीज कहां से थी। नेहरू जूलॉजिकल पार्क, पार्क Hyderabad, बारह शेर थे, उनमें से आठ पॉजिटिव में हैं। Centre for cellular and molecular biology के जो डायरेक्टर है राकेश मिश्रा, उन्होंने बताया कि सेम किट्स जो कि ह्यूमंस के लिए यूज की गई थी उसी का प्रयोग किया गया इसको डिटेक्ट करने के लिए। The samples collected from the lions were sequenced by CCMB, basically यानी कि Centre for Cellular and Molecular Biology. ये किया, बस जो अच्छी खबर है वो ये है कि the virus जो मिला है, they were found to belong to A two A variant of SARS. अब हमें पता है कि जो ए टू ए वेरिएंट है ना, वो इंडिया में सबसे कॉमन है। इस समय जो सेकेंड वेव वाले जो वेरिएंट्स हैं, जो कि ज्यादा ट्रांसमिट, ट्रांसमिटेबल हैं, जो ज्यादा कंटेजियस है, जो ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, वो नहीं है। ए टू ए कॉमन वायरस है, रिलेटिवली स्पीकिंग बेसिकली ये थोड़ा सा शांत वायरस है। Found in the, it has been speculated that the other mutant variants, जैसे कि जो डबल म्यूटेंट वेरिएंट है या फिर एन फोर फोर्टी के वेरिएंट्स है, which is driving the second wave of the covid-19, वो तो अभी तक नहीं मिले हैं। It was not that these worrying newer variants but the older A two A. While the source of infection is difficult to ascertain, it is possible that the animals may have contracted virus from the caretakers or other humans who were in contact with them. अब मैं तो ये कहूंगा कि इतना डिफिकल्ट भी नहीं है असर्टेन करना, भाई शेर है, अकेला बाहर तो गली में घूमने गया नहीं था, और कौन ही शेर के पास जाता है वो भी पता लगाया जा सकता है आसानी से। पूरे के पूरे शहर में एक आधा ही केयर टेकर होगा जो कि शेर के पिंजरे में जाता होगा या शेर के जहां पर भी शेर रहते हैं। I believe it is very easy to find out कि शेर को इन्फेक्शन कैसे हुआ। हाँ, मतलब ये कहना जायज होगा कि जो उनके केयर टेकर हैं जू के, जो उनको खाना पहुंचाते हैं या जो कुछ वहां पर क्लीनिंग करते हैं, उनके द्वारा ही प्रोबेबली coronavirus ट्रांसमिट हुआ है। अब इन शेरों को भी बेसिकली आइसोलेट कर दिया गया है, ठीक है, इंसानों की तरह ये भी अब चार अलग हैं और ये आठ अलग हैं। They have been responding to the treatment also. The good thing is that इस पूरी की पूरी न्यूज में सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये है कि based on the experience with the zoo animals elsewhere in the world that have experienced SARS-CoV-2 positive last year, there is no factual evidence that the animals can transmit the disease to humans any further. तो ये वायरस अभी तक जूनोटिक नहीं हुआ है। coronavirus के बारे में आपको पता है, ऐसी कुछ आशंकाएं लगाई जा रही हैं, इंडीड पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट करती है कि ये बैट्स यानी चमगादड़ों के द्वारा ह्यूमंस में आया है, which makes it a zoonotic virus. Zoonotic virus वो होता है जो कि जानवरों से इंसानों में, ह्यूमंस में ट्रांसमिट हो जाता है। हाउएवर अभी तक इसके अलावा दोबारा से और कोई ऑप्शन नहीं मिला है कि किसी जानवर के पास हो और वो उसको हो गया हो। वैसे भी अगर जानवर को हो गया तो कुत्ते और बिल्ली, ये जो जानवर है या फिर मवेशी जो हो गए, इन जानवरों से ह्यूमंस को पहुंच, ट्रांसमिट होने का ज्यादा डर है। मुझे यकीन है कि प्रोबेबली शेरों से ह्यूमंस को ट्रांसमिट नहीं होगा और शेरों से वायरस के खतरे की बजाय कुछ और ही खतरे ज्यादा हैं, राइट। तो बट हाँ, in still to make sure कि कोई मिस इन्फॉर्मेशन ना हो, कोई डिस इन्फॉर्मेशन ना हो, अभी तक इस बात का कोई भी एविडेंस नहीं है कि बेसिकली ह्यूमन जानवरों से इस समय जो वायरस है वो ह्यूमंस में ट्रांसमिट हो रहा है। हाँ, ये जरूर है कि ह्यूमन से बेसिकली जानवरों में हो चुका है। अच्छा, ह्यूमंस और जानवरों में एक फायदा है, ह्यूमंस में कंटेजियस है, ट्रांसमिट हो रहा है क्योंकि हम एक दूसरे से मिलते हैं, एक दूसरे के पास रहते हैं, भीड़ में भी रहते हैं। जानवर जिस जू में है उसी जू में रहते हैं और उनके बीच की जो सोशल डिस्टेंसिंग है वो वाइल्ड में हो या जू में हो बहुत ज़्यादा है। तो जानवरों में ये पेंडेमिक बनने की आशंका नहीं रखता है। But yes, all those animals who come in contact with the humans, उनको थोड़ा सा खतरा हो सकता है अगर ये ज़्यादा डेडली रूप ले लेगा जानवरों में भी। For now primarily speaking it is more और लेस सेफ। अभी तक ये कैट्स में पाया गया है। Lion is basically a cat, cat family का ही मेंबर है शेर। बिल्ली उसकी बुआ लगती है, मौसी लगती है बेसिकली आई बिलीव। डॉग्स में अभी तक ये पाया नहीं गया है। Hyderabad zoo को वैसे बेसिकली दो मई को क्लोज कर दिया गया था in view of the rising cases of the COVID nineteen after an advisory from the ministry of environment forest and climate change. उन्होंने बोला कि दिल्ली के सारे कर दो, तो फिर Hyderabad वाले भी हो गए थे। दिल्ली में सारे के सारे zoological park, national park, tiger reserve, wild life sanctuaries वो इस समय क्लोज्ड है। सिमिलरली तेलंगाना में भी Nehru zoological park Hyderabad में है, काकतीया जूलॉजिकल पार्क वारंगल में है, Kawal and Amrabad tiger reserves all national and wild life sanctuaries in Telangana has been shut. Sir ये याद कैसे करेंगे? मैप निकाल लो अभी अभी, ज्योग्राफी वाला मैप निकालो, ज्योग्राफी वाली बुक निकालो, जस्ट ट्राई मार्किंग इट कि नेहरू, काकतीया, कम, कवल और अमराबाद टाइगर रिजर्व्स कहां पे है। Have a look at it, आपको उसमें हेल्प मिलेगी। बिल्कुल exactly. Lion King absolutely one of the favourite and the awesomest movie ever, Lion King. अगर आपने नहीं देखी है तो आपको डेफिनेटली देख लेना चाहिए। In case you need the PDF of this class, definitely इस टेलीग्राम चैनल को प्लीज ज्वाइन कीजिएगा, वहां पर पीडीएफ भी मिलेंगी और मेरे साथ वॉइस चैट करने का मौका भी मिलेगा। बाकी whether you like this video और नॉट, उस चीज को आप इस यूट्यूब वीडियो के नीचे जरूर मेंशन कर सकते हैं। Have a nice day, I will see you in the next class.